बच्चों, आण देखते हैं कख्षाद नवी विशहिंदी पाट पाच अतीप के पत्रा लिखके विनोमा और गांधीजी लिखके विनोमा और गांधीजी चलो बच्चों पाट को शुरुवात करते हैं पर पुजबापुजी, एक साल पहले अस्वास्त के कारण आश्रब से बहार गया था यह तर्य हुआ था कि दो तीन मास वाई रहकर आश्रब लोट आउट जाओंगा पर एक साल बीद गया, फिर भी मेरा कोई ठीकाना नहीं पर मुझे कबूल करना चाहिए कि इस बारे में सारा दोश मेरा ही वैसे मामा, मामा को मैंने एक दो पत्र लिखे थे, आश्रम ने मेरे रूदे में खास स्थान प्राप कर लिया है इतना ही नहीं, अपी तु मेरा जन्म ही आश्रम के लिए है ऐसी मेरी श्रद्ना बन गई है, तो फिर प्रशना उत्था है कि मैं एक वर्ष बाहर क्यों रहा जब मैं दस वर्षत था, तभी मैंने ब्रह्माचार्य व्रत का पाला करते हुए देश सेवा कर दे का व्रत लिया था उसके बाद में हाई स्कूल में दाकिल हुआ, उस समय मुझे भागवत गीता के अध्यन का शोप लगा मेरे पीता, मेरे पीता जी ने दुसरी भाशा के तोर पर फ्रेंच लेने की आग्याद दी तो भी गीता का, गीता पर का मेरा प्रेम कम नहीं हुआ था और तभी मेंने, तभी से मेंने घर पर खूद पखूद खूदे ने स्वय सर्शुरूत का अभ्यास दूरू कर दिया था मैं आपके आध्या लेकर आज्रम में दाकिल हुआ, पर उसी समय वेदान्त का अभ्यास करने का अच्छा मुखा लगा था वाई में नारायन शास्री माराथी नामक एक आजन्म ब्रह्म विचारी विज्यर विद्धार्तियनों को देवता तथा दूसरे शास्र सिखाने का काम करते हैं उनके पास उपनिशदों का अध्यार करने का लोग मुझे हुआ इस लोग के कारण वाई में मैंने ज़्यादा समय रह गया इतने समय मैंने क्या क्या किया यह लिखता हूँ जिस लोग के खादिर मैं अपनी दीनों आश्रम से भार रहा मेरा वहर लोग और उसका कार्य नीचे लिखे अनुसारे स्वात के अनुसार निमित्य पहले तो मैंने दस बारह मिल घुमना शुरू गिया बाद में छह से आट से अनाज पीषना चालू किया आज तीन सो नमस्कर और घुमना यह मेरा व्याम है इससे मैं स्वास्तर ठीक हो गया देखो बच्चों परभुजब आपुजी ने कहा कि एक साल पहले एक साल पहले आश्रम के बाहर गया था कि एक तो दो तीन मास वहीं आश्रम से वह लवड़ भी आया पर एक साल बीद गया फिर उसका कोई ठीकाना नहीं था आश्रम तो मेरे मुद्य के खास एक स्था है मेरा जन्मा ही आश्रम के लिए है और मेरी श्रद्धा भी आश्रम के लिए बन गई है तो फिर एक प्रश्ण पुड़ता है कि एक वर्ष को बाहर एक वर्ष बाहर क्या करो दस वर्ष के लिए ब्रह्मचार्य अब्रण का पाला करते हुए देश सेवा करने में क्या जाता है उसने उससे समय भागवत गीता के अध्यन का उसको शोगता उसने पिता जी ने दूसरी भाशा दूसरी भाशा पर खेंच लेने के आगया की और गीता का मेरा प्रेम कभी क नहीं हुआ है राम यह ने नाराय शांस्त्रि माराठी नामक एक ब्रह्मचारी विज्यां को वेतान तक एतना दूसरे शांस्त्रा शिकाने का काम करते थे ए लोग के कारण वाई में ज्यादा समय ज्यादा था उससे सामय उसने क्या क्या किया कि जो इस लोग में खातीर दिनों आश्रम के बाहर रहा हो हो मेरा लोग और उसका कार्य लिखना उसका कार्य के निचे अनुसा लिखना है स्वांत के अनुसार हो पहले 10 बारा मिल गूमना शुरू गिया उसने 10 बारा दिन गूमना शुरू गिया बार में 6-8 से अड़ पिसना उसने शुरू गिया और सुरे नमस्कार गूमना यही उसका व्यावने इससे मेरा उससे मेरा स्वास ठीक रहता है ऐसे बापु जी ने कहा आगे हैं आहार की विशे आहार की विशे पहले छह मेहीं तब तो नमक खाणा बाल में उसी चोड़ दियां मसाले वेगेरा बिल्कुल नहीं खाए और आजनम नमक और मसाले न खाने का व्रत लिया दूद शुरू किया बहुत प्रयो करने के बाद इह सीत हुआ कि दूद बिना बराबर नहीं चल नहीं सकता फिर भी अगर उसे छोड़ा जा सकता हो तो छोड़ देने की मेरी इच्छा है मगर एक मेने के लिए दूद लिम्मू पर बिताया इससे ताकत कम हुई उसके कार्य है गीता का वर्गा चला गया इसमें छव विद्धार्ति नियुका और सही सारी गीता दिखाई विना परिश्रमिक के नानेशवरी चह अध्यार इस वर्ग में चार विध्याति थे उपनिशत 9 इस वर्ग में दो विधर्ति रहे हिंदी प्रचार में स्वस्थ अच्ची हिंदी नहीं जानता फिर भी विधर्तियों के हिंदी के समाचार पत्रपढने पढ़ाने का उम्प क्रव रखा अंग्रेजी दो विधर्तियों को सिखाई यात्रा लगबग 400 मिल पैदल राजगर्ड, सीहगर्ड, तोरंगर्ड, आदी इतियास कसी दख किले रखे प्रवस करते समय प्रवसेने यात्रा करते समय प्रवचन करने का क्रम भी रखाता आज तक ऐसे कोई 50 प्रवचन किये, अब यहां से आश्रम आते हुए पैदल मुंबई जाओंगा और वहां से रेल से आश्रम पहुचूंगा मेरे साथ 25 वर्ष का एक विधर्ति प्रवस कर रहा है मुझसे गीता सिखने का उसका विचार है, मैं अधिक से अधिक चैत्र शुकल एक को आश्रम पहुचूंगा वाई में विधर्ति मंडल नाम की एक संस्ता थी अपने नाम की उसमें एक वाचना नए खोला और उसकी साहता के लिए चक्की पिसने वाला का एक वर्क शुरू किया उसमें मैं और दुसरे 15 विधर्ति चक्की पिसते हैं जो मशिन की चक्की पर पिसवाने ले जाते उनका नाम हम करते हैं और पैसे वाचना लाई को देते हैं पैसे वाले को लड़के भी इस वर्ग में शामिल हुए थे यह वर्क को ही दो मास चला और वाचना लाई में 400 वुस्तक इकट्टे हो गए सत्याग्रहाश्रम के तत्वों का प्रचार करने का मैंने काफी प्रहत न किया बड़ोदा में 10-15 मित्र थे इन सब को लोग सेवा करने की इच्छा है इसे कारण वहां 3 वर्ष पहले हमने मात्र भाशा के प्रसार के लिए एक संस्ता सत्ता की थी इस संस्ता के वार्शीक कश्तों में गया था लिएकलने की पहले उच्छा महिने तो मैंने नम भी नहीं खाया बाद में उसे छोड़ दिया और मसाले वेगेरा बिल्कुल नहीं खाया नमग मसाले उसका उप्रत किया उसने बहुत प्रयोग करने के बार एक स्थीद धकिया कि दूद पीना बराबर चल नहीं रहा फिर भी अगर तुसे छोड़ा जा सकता हो तो छोड़ देने मेरी इच्छा है एक मेरे केले और दूद पर विताया उसने बहुत सारे कारे भी पतार है कारे है कि जो गीता का वर्ग चला उससे चाव विद्यातियों को कि गीता सिखाई और परिश्रामित की नयनेशवरी छहट दियान इस वर्ग में चार विद्याति थे सत्या ग्रहा श्रम की तत्व का प्रचा करने के उसने कांफी प्रयद्ने किया बढ़दा में उसने मित्र थे बड़दा में 10-15 मित्र थे इन सबको लोग सेवा करने की बहुत पुच्छा थी इस कारण वर्ष तीन पहले हमने मात्रु भाषा के प्रसाथ के लिए एक संस्ता साफिर की थी एक संस्ता साफिर की थी इस संस्ता के वार्षिक उस्तों में वह भी चला गए थी मार्षिक उस्तों में चला गए थे उसमें मैंने वहां हिंडी का प्रचा करने का विचर किया मेरी श्रद्दा है कि वह संस्ता यह काम जरूर करेगी वो संस्ता जरूर काम करेगी अपनी हिंदी प्रचर का जो प्रहतन शुरू किया है उसमें बड़ोद्दा कि यह संस्ता काम करने का कोई काम करने को तयार रहेगी अंता में सत्यश्रम निवासी के तोवर पर मेरा आश्रम कैसा रहा यह कहना हवश्यक है आस्वाद्वरत इस विशे पर भोजन समंधी प्रकरन में उपर लिखा जा चुका हूँ अपरिग्रह लड़की थी अपरह लड़की की थाली कटोरी आश्रम का एक लोटा अपरिग्रह अपरिग्रह यहने संगरह ना करना जो संगरह ना करना वाली थी थाली थी कटोरी आश्रम एक लोटा धोती कबल और पुष्टो को इतना ही संग परिग्रह रखा है मतलग यह जो धोती कबल पुष्टो के उसको ही परिग्रह यहने संगरह करता है बड़ी कोड, टोपी वेगेरा ना पहचने का उसने व्रत लिया है इस कारण शरीप पर भी धोती ही कोड लेता हो करके पर बुना कपड़ा ही इस्तिमाल करता हू स्वधिशी पर्दिशी का समंदर मेरे पास ही नहीं आपके समंदर मदरस के आख्यान के अनुसर व्यापक अर्थ न किया तो ही सत्य अहिंसा ब्रहमचर्य व्रत इन व्रतों का परिपालन अपनी जानकरी में मैंने ठीक किया है ऐसा मेरा विश्वास परिपालन ने अचीतर मैंने उसका पालन किया है अधिक क्या कहूँ जब भी अपने जब भी सपने आते हैं तब मन में एक ही विचारता है क्या इश्वर मुझे कोई सेवा लेंगा मैं पूर्ण श्रद्दा से इतना कह सकता हूँ कि आश्रम में आश्रम के नियों में के अनुसा एक दो छोड़कर में अपना आश्रही रखता हो यानि मैं आश्रम का ही हो आश्रही मेरा साध्य है साध्य ने जिर के साध्य ने जिस एक बात की कमी का मैंने उल्ले किया है वो अपना भोजर यानि भाकरी स्वय बनाना मैंने इसका भी प्रयत्न किया पर प्रवास में यह समभव नहोँ सका सत्यग्रह का या कोही दूसरा शायद रेल संबंदी सत्याग्रणा शुरू करने का सवाल पैदा होता हूँ तो मैं तूरनी पहुझाओंगा इधर आज्रम में क्या फेरफार हुए हैं तता कितने विध्यार्ती है राश्टिय शिक्षा की योजना क्या है तता मुझसे अपने आहर में क्या परिवर्तन करना चाहिए यह जाने की मेरी प्रबल इच्चा है आप स्वाई मुझे पत्र लिखे ऐसा विनोभा का आपको प्रितुमुल्ल प्रितुमुल्ल समझने वाला आपके पूत्र का आग रहे मैं दो चार दिन में यह गाँ छोड़ दूँगा विनोभा के प्रणा यह पत्र पढ़ कर गोरक के मचंदर को हराया भीमे भीम यह उद्गार बापो के मुँँ से निकल निकले थे सुबह सुबह उनको इस प्रकर उत्तर मिला कि तुम्हारे कि तुम्हारे लिए कौन सा मिशेशका कर लो यह मुझे नहीं सुचता तुम्हारा प्रेम और तुम्हारा चरित्र मुझे मोह में दुबा देता है तुम्हारे परिक्षा करने के मैं असामर्द हूँ तुमने जो अपनी परिक्षा की हैं उसे में स्विकार करता हूँ तुम्हारे लिए पीता का पत ग्रहन करता हूँ मेरे लोग को तुमने भल लगभग पूरा किया है मेरी मान्यता है कि सच्चा पीता अपने से विशेचरित्रवान पूत्र पैदा करता है माननतेने विश्वास सच्चा पुत्र वह है जो अपने जो पीता ने कुछ किया है उसे रुद्धी करे प्रेम की भेट बेट के रूप में स्विकर करता हूँ उस पत के योग्य बनने का प्रयत्ना करूंगा और जब मैं हिरन्य कशब सभित हूँ तो प्रल्लाद भक्त के समान मेरा साधर निरादर करना तुमारी यह बात सची है के तुमने बहार रहकर आश्रम के नियों मुका बहुत अच्ची दरह पालं किया तुमारे आश्रम में आने के बारे में मुझे शंका दीन थी तुमारे संदिश तुमारे जो संदिश मामा ने मुझे पढ़का सुनाई थे कि इश्वर तुमें दिरगायू करे और तुमारा उपयोग हिंदी की उन्नति के लिए हो यही मेरी कामना है तुमारे आहार में किसी प्रकार का परिवर्तन करने का अभी तो मुझे कुछ नहीं लगता दूद का त्याग अभी तो मत करना इतना ही नहीं आविशकेता हो तो दूद की मातराये पढ़ाओ रेल विशरक सत्यागरह की आविशकेता अभी नहीं है पर उसके लिए एक ज्यानी प्रचार की आविशकेता है प्रचार का याने प्रचार करने वाला ग्याने की आउशकेता है यह संबल है कि शायद खेडा जिल्ले में सत्या ग्रह करना पड़ जाए अभी तो मैं रमता राम हूँ रमता राम हूँ याने एक साम पर न टिकने वाला हूँ एक दो तीन में एक दो दीन में मैं दिली जाओंगा विशेश तो चब आओगे तब सब मुसे मिलने को उस्तुखे बापु के अशिर्वात बापु में बापु के उद्गार बहुत बड़ा अनुश्य है मुझे अनुबव होता रहा है कि महाराष्टिय और मदरसियों के साथ मेरा अच्छा सभन्द है महाराष्टिय तो मैं पइसे ही किसी मुझे निराश किया है नहीं उसमें विनुबा ने तो हद कर दी जो विश्वाsw वाशिक्स्तों में गया था उसमें मैंने हिंदी प्रचार करने का विचार किया था मेरी श्रद्धा भी थी कि ए संस्ता में काम जरू करो ली हिंदी का प्रचार करने का उसने प्रयत न किया अपरी ग्रह लड़की ने मतलब संग्रह न करना जो लड़की कि थाली कटोरी आश्राम में एक लोटा दोती कंबल पुस्तगे उसने संगरहित कर गे रखाता है। इसी कारण शरीर पर भी धोती ही ओड लेता हो। कि सत्या अनिस्रा ग्रहमचर इन व्रतों का परिपालन अच्छी धरह से परिपालन करूंता। सत्या ग्रहकों में एक पर गणार annual कि ऑपना भोजार भाकरी या स्वाय करना चाहिए। मैंने भी उसका करने का प्रयद्न किया। पर प्रवास में संबगाल नहीं हो सका। सत्या ग्रहका या कुझी का सवाल पेधा होता हो तो मैं तुरण ही पहुच जाओंगा। ये आश्रम में क्या फेरपार हुए राष्टिय शुष्य की योजना क्या है मुझे अपने आहर में क्या परिवदन करना चाहिए ये आप स्वय मुझे पत्र में देखिए यसे वीनोबा ने प्रणा किया है और लानेज ने कहा कि तुमारे लिए कौन से काम लओ कि तुम दो देखिएक शनदικά हैं मेरी सच्चा पीता अपने विशेश्च चरित्रवान की सद्क्रा श्य राष्ट कहने आश्रम के देखिए अच्ची आश्रम में आने के बारे में कोई भी शंकन है तुम्हारे आहर में किसी प्रकर का परिवर्तन करने का भी मुझे कुछ नहीं लगता इतना ही नहीं तो आवशकता हो तो जोद की मात्राय बड़ा है बापु जी के आशे वास्ते उसने कहा कि बापु में जो उद्गारे मनुश जब होत बड़ा है मुझे अणुब होता है कि महाराष्टियों और मुद्रसियों के साथ मेरा अच्छा विवारे और जो महाराष्टी है किसी ने मुझे निरस किया नहीं उससे उसमें भी मिनोबाने तो हद कर दी बापु जी के आशिर वास्ते झाल झाल